आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि जो IUPAC नेम है इस कंपाउंड का वो हमें बताना है, ठीक है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे इस कंपाउंड को लिख लेते हैं। यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, then हमारा सी एच टू है, अगेन हमारा सी एच टू है, इस कार्बन पे हमारा क्या लगा हुआ है, एक C H double bond C H two group लगा हुआ है, then double bond है C H and C double bond O आपका एच है, ठीक है। अब हमें क्या करनी है, इसकी नेमिंग करनी है। तो देखो इसकी नेमिंग हम कैसे करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या देखना होता है कि हमें यहाँ लेनी होती है लॉन्गेस्ट चेन, ठीक है। हमें क्या लेनी होती है, लॉन्गेस्ट चेन। तो लॉन्गेस्ट चेन हमारी कौन सी होगी, ये स्ट्रेट वाली, क्योंकि अगर मैं one two three four five लूँ, इसको लूँगी तो फाइव होगा, one two three four five six seven होगा। तो ये हमारी क्या आएगी, यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन आ जाएगी, जो आपकी ये वाली आएगी, ये क्या होगी आपकी लॉन्गेस्ट चेन होगी। अब देखो यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन तो चूज कर ली, अब हमें नंबरिंग करनी होती है। तो हमें क्या करना होता है कि जो भी हमारे पास यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप होते हैं, या फिर आपके पास कोई भी डबल बॉन्ड लगा हुआ है, ठीक है, या फिर आपके पास ट्रिपल बॉन्ड लगा है, तो इनको क्या मिले, लोएस्ट प्रायोरिटी मिले, इनको क्या मिले, लोएस्ट प्रायोरिटी मिले। तो हमारा ये होता है इसका अगला रूल। अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, मेन चेन में डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड और ये वाला ग्रुप है एल्डिहाइड। तो अगर आप देखो यहाँ पे रूल्स अगर आप पढ़ोगे तो वहाँ पे हमारा जो ये होता है एल्डिहाइड, इसको हमें सबसे लोएस्ट पे रखना होता है। हमें क्या करना होता है, एल्डिहाइड को सबसे लोएस्ट पे रखना है, मतलब aldehyde double bond triple bond में हमारी प्रायोरिटी एल्डिहाइड होती है और इस कार्बन को मेन चेन में काउंट करते हैं। तो one two three four five six and seven, ठीक है। अब हमें क्या करना होता है, जो भी सब्स्टिट्यूएंट है, लाइक ये आपका क्या है यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट है, जो थर्ड पोजीशन पे लगा है ये आपका सब्स्टिट्यूएंट है। सब्स्टिट्यूएंट को हमें आगे लिखना होता है, तो हमारा क्या आएगा, थर्ड पे है ये जो होता है आपका C H double bond C H two, ये क्या होता है, विनाइल ग्रुप होता है। तो थर्ड पे आपका क्या है, विनाइल है, थर्ड पे हमारा क्या है, विनाइल है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो देखो हमारा क्या है, अब ये सेकंड पोजीशन पे क्या है आपका ईन है, तो आपका क्या आ जाएगा टू, इस तरीके से ये आपका क्या हो जाएगा हेप्ट ईन। मैंने इसको एक साथ लिख दिया, ठीक है। मतलब ये हेप्टीन क्या बता रहा है, टू आगे लगाया आपने कि टू पे आपका डबल बॉन्ड है। अब हमारा सिक्स पे क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है, तो आपका सिक्स पे आएगा। अब देखो हम ट्रिपल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, अगर आपका क्या है यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, लाइक अगर मेरे पास ट्रिपल बॉन्ड है तो हम उसके लिए क्या लिखेंगे, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड के लिए हम लिखते हैं इस तरीके से वाई एन ई आइन, ठीक है। अब हमारे पास एल्डिहाइड है जिसके लिए सफिक्स यूज होता है ए एल, तो जब हम इनको कंबाइन करके लिखते हैं तो हमारा क्या आता है वाई एन A L, तो ये हमारा इस तरीके से वाई एन ए एल आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका क्या हो जाएगा, IUPAC नेम हो जाएगा। थ्री विनाइल टू हेप्टीन, मतलब टू पे आपका डबल बॉन्ड है, मेन कार्बन सात, मेन जो चेन है वो सात कार्बन की है, तो इसलिए हेप्टाया। सिक्स पे आपका वाई एन यानी आइन वाला ग्रुप लगा हुआ है और ये ए एल, हमने इसको कंबाइन करके इस तरीके से लिखा। तो कौन सा ऑप्शन, चलिए देखिए, ये तो मैच नहीं कर रहा, फर्स्ट भी नहीं कर रहा, सेकंड भी नहीं कर रहा, थर्ड हमारा मैच कर रहा है, करेक्ट है, और फोर्थ भी मैच नहीं कर रहा, तो third will be the right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।